नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Jyotish Granth Ganga में। दोस्तों नमस्कार, हर हर महादेव, जय शिव शंभू। दोस्तों 7 अगस्त सावन का पांचवा सोमवार तुलसी में बांध देना, यह एक चीज गरीबी हो जाएगी दूर और पुरानी से पुरानी बीमारी और कष्ट खत्म हो जाएंगे। रातों रात आपकी किस्मत पलट जाएगी और हो जाएंगे मालामाल। दोस्तों करीब 400 वर्षों बाद अद्भुत महासंयोग बन रहा है। 7 अगस्त 2023 को सावन का पांचवा सोमवार है और 4 जुलाई से सावन का पवित्र महीना शुरू हो चुका है और 31 अगस्त को समाप्त हो जाएगा। सावन के महीने में इस बार शिव जी की सर्वाधिक कृपा बरसेगी, क्योंकि इस साल 8 सावन सोमवार व्रत है। इसमें 4 सोमवार व्रत और 4 सावन अधिक मास व्रत। सावन मास में माल मास या पुरुषोत्तम मास की वजह से इस बार 4 नहीं बल्कि 8 सोमवार के व्रत किए जाएंगे। पहले सोमवार का व्रत 10 जुलाई, दूसरे सोमवार का व्रत 17 जुलाई, तीसरे सोमवार का व्रत 24 जुलाई, चौथा सोमवार व्रत 21 जुलाई और पांचवा व्रत 7 अगस्त, छठा सोमवार व्रत 14 अगस्त और सातवां 21 अगस्त। ऐसे में सबसे अंत में 28 अगस्त को आठवां सोमवार व्रत किया जाएगा, जो कि 31 अगस्त को सावन समाप्त हो जाएंगे। दोस्तों अगर आप भी महादेव की कृपा अपने जीवन में पाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों सावन का महीना बहुत ही पवित्र महीना होता है। सावन का पवित्र महीना भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का महीना होता है। सावन का महीना गंगा जल की तरह पवित्र माना जाता है और इस पवित्र सावन के महीने में जो भी भक्त सच्चे भाव से सच्चे मन से मैया पार्वती और भोलेनाथ की शरण में जाते हैं, उनकी हर मनोकामना ये हर इच्छाएं भोलेनाथ और माता पार्वती जरूर पूरी करती है। दोस्तों सावन मास में आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। मात्र शिवलिंग पर एक लोटा जल अर्पित करने से भगवान भोलेनाथ आपके सभी संकटों को समाप्त करते हैं। शिव पुराण में बताया जाता है कि सावन के पवित्र महीने में घर परिवार में किसी एक सदस्य को एक तांबे के लोटे में जल भरकर और उसमें थोड़ा सा गंगाजल और मिश्री डालकर शिवलिंग पर चढ़ाने से भोले बाबा आपको धन से मालामाल कर देते हैं, क्योंकि महादेव और माता पार्वती सावन मास में धरती पर आकर अपने हर भक्तों के घर में वास करते हैं। यदि अगर आपके पास समय ना हो तो घर में किसी भी महिला को एक लोटा जल अवश्य अर्पित करना चाहिए। दोस्तों भोले बाबा सच्ची भक्ति के भूखे हैं और वो आपसे कुछ नहीं मांगते। सच्ची भावना और सच्ची दिल से अगर आप उन पर जल भी अर्पित करते हैं तो महादेव आपके घर में अपना स्थान बना लेते हैं।
शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि अगर आपके माता पिता नहीं है तो आप अपने माता पिता सच्चे हृदय से जगत पिता शिव और माता पार्वती को मानकर देखिए, वो आपकी हर मुराद अवश्य पूरी करेंगे, क्योंकि शिव और माँ पार्वती जगत पिता है। एक बार आप सच्चे दिल से पुकार कर तो देखिए, शिव दौड़े चले आएंगे। दोस्तों, वैसे तो भगवान भोलेनाथ की पूजा में तुलसी का प्रयोग नहीं किया जाता है, पर इस बार सावन के पहले सोमवार को तुलसी का ये दिव्य प्रयोग आपको मालामाल बना देगा और आपके सभी कष्टों और बीमारियों को जड़ से समाप्त कर देगा। दोस्तों, तुलसी का पौधा तो प्रत्येक हिंदू घर में होता है, लेकिन बहुत कम लोग तुलसी के संबंध में शास्त्रों में बताए गए महत्वपूर्ण नियम जानते हैं। तुलसी की पूजा कैसे करनी चाहिए, तुलसी को जल कैसे देना चाहिए, तुलसी के पास कौन सी वस्तुएं रखना शुभ होता है, कई महत्वपूर्ण नियमों का पालन करना आवश्यक होता है। इसके अलावा अगर आप तुलसी के नीचे ये एक चीज बांध देते हैं तो आपको मां तुलसी का ढेर सारा आशीर्वाद मिलता है और आपके घर में महालक्ष्मी जी सदैव ही निवास करती है। दोस्तों, तुलसी का पौधा घर में होना परिवार के प्रत्येक सदस्य के लिए लाभकारी होता है। ये पौधा हर प्रकार से उपयोगी होता है। पुराणों के अनुसार तुलसी में देवी लक्ष्मी जी का वास होता है और नियमित रूप से इस पौधे की पूजा करने से लाभ भी अवश्य मिलता है। लेकिन यदि आप तुलसी को घर में रखने के साथ ही उसके नीचे में ये एक चीज बांध देते हैं तो आपको तुलसी लगाने का कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है, क्योंकि इसे एक चीज के बिना तुलसी अधूरी मानी जाती है। ये चीज तुलसी को संपूर्ण बनाती है। वेद पुराण में इसके बारे में विस्तार पूर्वक बताया गया है, लेकिन इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं कि सावन में तुलसी की पूजा करने से भगवान श्री विष्णु और माता लक्ष्मी जी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती है और आपको आशीर्वाद मिलता है और जीवन में वो खुशियां मिल जाती है जिसके आप हकदार हैं। लेकिन तुलसी के नीचे ये चीज बांधना भी है जरूरी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक विनती करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में लिखें जय महालक्ष्मी, जय मां तुलसी। मां के लिए एक लाइक तो बनता है। मां की कृपा सदैव आप पर बनी रहे। दोस्तों, भारत ही नहीं बल्कि संसार के लगभग अधिकांश देशों में तुलसी को बहुत ही पवित्र की दृष्टि से देखा जाता है। अनेक औषधीय गुणों से भरपूर तुलसी में धार्मिक महत्व भी है। अनेक धार्मिक अनुष्ठानों और तांत्रिक प्रयोग में इसका उपयोग होता है। पुराणों में तुलसी को भगवान श्री विष्णु जी की पत्नी होने का गौरव मिला है। इसके साथ तुलसी जगत जननी भी है।
परमात्मा के अनेक दुर्लभ वरदान में से एक है। तुलसी के बिरवा को अमृतरूपी कहा गया है। जहां तुलसी का पौधा लगा होता है वहां ब्रह्मा, विष्णु, शिव यानी कि त्रिदेवों का निवास होता है और तुलसी की पूजा करने से महापातक भी उसी प्रकार नष्ट हो जाते हैं जैसे सूर्य के उदय होने पर अंधकार नष्ट हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है उस घर में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। भगवान विष्णु जी की पूजा और प्रसाद में तुलसी का पत्ता होना बहुत ही जरूरी माना जाता है, क्योंकि इसके बिना पूजा और भक्ति अपूर्ण मानी जाती है। दोस्तों, इन्हीं कारणों से सभी हिंदू परिवारों में तुलसी का पौधा लगभग होना जरूरी है। अगर आपके घर में भी तुलसी है तो सुख, शांति और समृद्धि के लिए तुलसी माँ को चुनरी अवश्य ओढ़ानी चाहिए और तुलसी माँ को चुनरी चढ़ाने से आपके घर में सुख समृद्धि आती है। अक्सर लोग जाने अनजाने में कई गलतियां कर देते हैं। वो तुलसी का पौधा तो लगा लेते हैं, लेकिन तुलसी माँ को चुनरी नहीं ओढ़ाते, जिसके कारण उन्हें शुभ फलों की प्राप्ति नहीं होती है। माँ के ऊपर चुनरी जरूर बांधनी चाहिए। तुलसी न केवल एक पौधा है बल्कि ये हमारी माँ के समान है। कई घरों में तुलसी माँ पर चुनरी ओढ़ाकर रखा जाता है, लेकिन इसका ध्यान कुछ लोग ही रखते हैं। आमतौर पर लोग तुलसी को लाल रंग की चुनरी उड़ाते हैं, लेकिन लाल मंगल का रंग है। तुलसी का रंग का कारक बुध है। बुध और मंगल मित्र नहीं है, इसलिए तुलसी को सफेद चमकीली या रंगीली चौधरी उड़ाना अत्यंत अशुभ होता है। कई लोग ये भी गलतियां कर देते हैं कि तुलसी की चुनरी काफी पुरानी हो जाती है, वह फट जाती है और फिर बाद में कई लोग एकादशी या फिर किसी शुभ अवसर पर ही चुनरी को बदलते हैं, लेकिन ऐसा करना बहुत ही गलत माना जाता है। चुनरी न केवल त्योहारों पर पहनना चाहिए, बल्कि आपको हमेशा माता रानी को साफ सुथरी चुनरी ओढ़ाना चाहिए। बिना चुनरी के माता अच्छी नहीं लगती है, तुलसी माँ नाराज हो जाती है और आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती है। दोस्तों, तुलसी में कई दिव्य शक्तियां विराजमान होती है। जो लोग तुलसी विवाह कराते हैं उन्हें कभी कष्ट नहीं आते, स्वर्ग की प्राप्ति होती है, मां की बड़ी प्रसन्नता मिलती है। शालिग्राम और तुलसी के विवाह कराने से सारे अभाव या फिर कलह और रोग नाश दूर हो जाते हैं। दोस्तों, तुलसी के पास ये चीज कभी ना रखें। तुलसी के पास आप शिवलिंग ना रखें और ना ही गणेश जी की प्रतिमा रखें।
शिवलिंग के पास और तुलसी माता के पास कपड़े कभी ना सुखाए, क्योंकि जब भी आप अपने कपड़े सुखाते हैं तो उससे जो पानी गिरता है वो अशुभता लाता है और घर में नकारात्मकता फैलती है। तो ऐसे में भूलकर भी तुलसी के पास और शिवलिंग के पास कपड़े कभी नहीं सुखाना चाहिए। दोस्तों, तुलसी के पौधे के अंदर गणेश जी और भगवान शिव की प्रतिमा भूलकर भी ना रखें और भूलकर भी जूते चप्पल भी तुलसी माता के पास कभी ना रखें और ना ही आसपास में रखें। दोस्तों, तुलसी के पास में हमेशा साफ सफाई रखना चाहिए और शुद्ध जल देना चाहिए। जल आप अपने घर का ही दे जो आप पीते हैं, वही जल माता को अर्पण करना चाहिए और गंदा जल तुलसी माता में कभी नहीं डालना चाहिए, पाप लगता है। दोस्तों, रविवार के दिन भी तुलसी को छूना वर्जित माना गया है। दोस्तों, कोई विशेष मनोकामना है जीवन में, अगर उपलब्धियां नहीं प्राप्त हो रही है, जीवन में कोई कष्ट है, माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करनी है तो आपको निश्चित तौर पर पूर्णिमा के दिन तुलसी में आप एक लाल मौली धागा ले ले। लाल मौली धागे में आप पांच हल्दी की गांठ बांध लें और अपनी मनोकामना बोलते हुए तुलसी के नीचे आप बांधे। आपकी जो भी मनोकामना हो, नौकरी को लेकर हो, परेशानी को लेकर हो, कर्जे को लेकर हो, संतान को लेकर हो, व्यापार को लेकर हो और विवाह को लेकर हो, तो ऐसे में आपको लाल मौली धागा लेना है। धागे में पांच हल्दी की गांठ बांधकर तुलसी में आपको नीचे बांधना है। इससे रातों रात करोड़पति बन जाओगे। आपकी हर मनोकामना पूरी हो जाएगी और एक महीने के अंदर ही आपकी सभी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। माता लक्ष्मी की कृपा बरसेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, वैसे अगर आप चाहे तो सावन के महीने में भी तुलसी में लाल मौली धागा अवश्य बांध सकते हैं। इससे वो सभी आपकी इच्छाएं पूर्ण होंगी जो आपके हृदय में हैं। लाल मौली धागा बांधने से विशेष उपलब्धियां प्राप्त होती है, माता लक्ष्मी की कृपा बरसती है, घर में दुख दर्द तकलीफ दूर होती है और भयंकर कष्टों का नाश होता है, दुखों का नाश हो जाता है, बीमारियों का नाश हो जाता है। तो आप माता तुलसी के पास एक लाल मौली धागा जरूर बांधें। अपनी मनोकामना बोलते हुए इससे विशेष लाभ होगा। और साथ ही साथ कोई विशेष मनोकामना या धन प्राप्ति की इच्छा है या फिर आप चाहते हैं घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहे, तो ऐसे में अगर आपके पास लाल मौली धागा नहीं है तो आप कोशिश करें कि एक लाल चुनरी ही बांध दें। लाल मौली धागा अगर नहीं मिलता है तो आप चुनरी अवश्य बांधें, इससे भी आपको महाविशेष लाभ होगा। तो दोस्तों, यह छोटा सा उपाय आप जरूर करिएगा। आशा करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। माता रानी से आप कितना प्यार करते हैं एक लाइक करके बताएं और कमेंट में लिखे जय माता तुलसी। धन्यवाद।